खेति बाड़ी से संब्धित जानक़िह कि खेति बाड़ी चैनल बहुत पहले से चालू है वीडियो करता हूँ शक्सेज होता है उसके बाद वीडियो बनाकर आप तक जानकरिह पहुंचाता हूँ वो मेरा वीडियो पुरा देखिए। माझ जयawik नियुक का उतपादन दिखा रहा हूं। कैसे किया है। सबसे पहले तो आप गेह। देख रहे होंगे यह थे जय गयुक से उतपादित की उतपादन ले रहा हूं। इस जयोआ पिलने 15 तो phrases नरे ऐसे इसमें इसमें ईपन्नी के समसी में तना घ॥चा एक भोबर खात जो अच्छा भुरबुरा हो जो तया हम इसमें एक त्राली डाला है लेकिन एक प्रॉब्लम यह भी होती है कि कम जगे में गोबर का खात अधिक मातर में डालने से इन में जड़ों में गोबर में जो किड़े होते है वह लगनी के संभावना होती है तो लिमिट मातर अपकी जमीन के ऊपर है कि आपको ना ले जाएक ज़य कि कि मैं अपनी जमिन का वज्ञानिक बनूं और उस हिसाब से खेती करूं तो बहुत उत्तम होगा तो मैं प्रोसेस समझा देता हूं आपको कि मैंने क्या किया तो इसमें एक टॉली खात डाला गल्ट्यूटर मारने के बाद उसके बाद मैं नौजल स्प्रिंग किलर से इसमें अबनी जिवामृत बनता है तो उस गिले खेत में स्प्रें मार दिया ना कि वह गटानों पर होना है तो जमिन में बन जाए और शंकला बढ़ जाए ऊसके बाद में आपको दिखा देता हूं कि जैवीग आए-जिवामृत पर आपको आपको दिखा देता हूं यहां सेंपल लाया हूँ क्योंकि आप पुरा यह तो उठाकर नहीं ला सकते तो इस ताइप का भूरा खाद गहूं में मिलाकर आप वो सामन्य सीडिल में डालते हो तो गहूं गिरता नहीं है वराबर क्योंकि नमी रहती इसमें तो क्राप्टिंग मतलब मल्टी क्राप्ट ए इसके खाद के भी मात्रा बराबर गिरती मैंने क्या क्या था कि जमिन थोड़ी मेरी कमजोर है तो साइध हो सकता है कि यहों का अच्छा नहीं है इसलिए मैंने कुछ मात्रा उसमें डीएपी की मिलाई थी मैं पूर्णता जैविक नहीं बोलूँगा जूट बोलने से कोई म में चला आता है मैं तो कोई मतलब नहीं को बॉजाए के बाद में जभ पान्य पर घंम आया तो उसको पानी पहला तो दे दिया इसके बाद में मैंने जो मॉत्रत यो बनाते है चो झिटावाम अमरिद बनाते है उसका इसलिए किया लेकिन acabar्ता है कि आसा नहीं कि बहुत ज के बाद में करें तो नभी वाज़ासे चालने से जमीन से उद्धा आइख और झेख लवार इस पर पानी की बूंदे से जादा असर कर तुम आपने थन्डे तो आपको जैविक खेती का तो इस तरीके से इसको निकालना है अब फरक दिखा देता हूं जैविक गहों में क्या फरक आया है तो यह पोदा देख रहा है इसके कल्ले देखो दिखाता हूं मैं कि यह पोदा एक सामने पोदा उखाड लिया मैंने अब यह एक ही पोदा है अब इसमें गिंती करेंगे तो एक दो तीन चार पाच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंद्रा 15 यह तो दो खराब हो गए अपन 15 की करनेंगे इसमें 15 है अब जैवीख खेती में होता है कि फशल थोड़ी लेट चलेगी थोड़ा सा तो एक तो ग्यों की क्वालिटी पर नेर्वर करता है कि फशल कितने दिन की हो मैं यह नहीं बोल दूंगा कि इतने दिन में आ जाएगी क्योंकि quality हर प्रकार के अलगाले खेतर में अलगालने जाती है इतने क्ल्य निकलने का एक और कारण होता है कि गहों के वराइटी कि 1-3 निकल है तो अपने गहों के वराइटी बेकार डाल दिया मैंड जUNG or ओड़न दूंक परियह उजह में दातंट नकांगा compress को दिखा दिया मैंने आप यह देखिए यहीं साइड में के रसाइनी आपको तेमरे के द्वारे यह जैविक वाला प्लाट हरा दिख रहा होगा यह भूरसा दिख रहा होगा यह प्लाट देख लिए यह अभी कहा आंधी तुफान पानी चला है तो इसको जैसे ग्यों गिर ग चार पाथ चे साथ आठ उसमें पंधरा थे इसमें आठ सम्तिंग डबल का फरक है तो इतना नहीं भी आए यह दि आपको इसमें सिर्फा 30 परसेंड भी रिजल्ट अधिक मिलता है जैविक में तो जरूर जैविक की खेती कीजिए और जैविक की खेती करने का एक और मैं खेती आपको करना है आपकी जमीन बहुत ज्यादा हलकी है जिसमें ताकत नहीं है आप उसमें चाहेंगे कि पुर्णता में जैविक के धुरू उत्पादन ले लूँ तो बहुत कम उत्पादन आए जैविक खेती के लिए जमीन भी होना उस तरीके की जोड़ी है और क्वा दीरे दीरे उसमें प्रतिवर्स गोबर की खाट डाले जिवा अमरित दाले दीरे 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 करकर रखे वह जमीन आपकी उस लायक हो जाएगी कि आप पुर्णता जैविक पर उत्पादन ले सकते हैं लेकिन शुरू में ही अपन जैमीन को तो सबने बिमार करके रखा हु और लेकिन आप प्रतिवर्स डाले इसमें वैसे तो तीन वर्स गोबर की खाट फैयदा करति है प्रतिवर्श डाले उसके बाद में फिर उसमें पूर्नता जैविक चैलू कर दे तो आप पादन पूर्णता अच्छा मिलेगा तो यह है ग्यों की गिखिती का तरीका और एक पूछेंगे कियो नहीं होते हैं तो उसका कारण यह होता है कि आप जो खुले में जो कुड़ा कच्रा जमा करते हो बारिस का पानी गिरता है उस पानी में उसके जो तत्व है उस पानी के में बह जाते हैं हो तो जो गोबर की खात तैयार करना है तो किसी देश के निचे किसी पाल के सनील पानी ताकि बारिस को पानी डालना है अन्यग Omaha यह जाते है तो किच्वा कर डाल सकते हैं तो दौ तरी के साउंके विर विटाओंगा कि मैं इस तरीके से खाद बनाया था तब वो प्रभावसाली हुआ तब उसने अच्छा काम किया खुले में खाद बनाने से बारिश लगा था तीन मैंने वही पानी उसमें गिरता रहा और उसका पानी भाहते रहा तो उसका देखा होगा कि आपने चाए कलर का मतलब जो चाय मार्केट से लिए हुए उत्पादन भी डाल सकते हो आपके पास मेदी जानवर है आप घर में बना रहे हो तो बहुत अच्छी बात है आपके उपर बजट का मतलब पैसे का खर्च कम आएगा तो यह सब जानकरिया है सबसे अच्छा उत्पादन सबजियों में आपको बहुत अच्छा उत्पादन रोग भी कम लगेंगे और उत्पादन भी अच्छा आएगा और उनकी क्वालिटी आप जब खुद सब्जी को बना कर खाऊगे तो आपको समझ में आएगा कि नहीं वाकई में जैविक का कुछ महत्वा होता है तो आपको एदी हमारी जानकरी अच्छी लगी हो आपको लगता है कि मैं सहीं जानकरी देता हूं और मेरी जानकरी आपको सहीं लगती है तो मेरे चैनल को सब्क्राइब करके रखिए और आइकन की घंटी जरूर दबा के रखिए ताकि मैं जब भी जो कुछ करूं और अच्छा है और उसका रिजल्ट मेरे वीडियो लेट आएंगे क्योंकि मैं जब होता है उत्पादन उस रिजल्टा का सही मतलब उस काम का सही रिजल्टा आता है उसके बाद में ही सामने आप मेरे किसान भायों को जानकर देते हो उसके पहले नहीं दे पाऊंगा तो धन्यवाद धेंकि